जादुई झाड़ू। एक गाँव में सुरेखा नाम की एक विधवा औरत रहती थी। उसकी एक बेटी थी बिंदु। सुरेखा इडली का व्यापार करके अपना और अपनी बेटी का पालन पोषण किया करती थी। एक दिन सुरेखा ठेले पर जाते वक्त बिंदु से कहती है,
देखो बिंदु, मैंने सब्ज़ी काट कर रख दी है। तुम आराम से सब्ज़ी बना देना। मुझे आज घर आने में देर हो जाएगी। घर का राशन खत्म हो गया है। घर आते वक्त मैं बाज़ार जाकर राशन ले आऊँगी। ठीक है माँ।
सुरेखा अपने ठेले के पास चली जाती है। वो इडली बनाना शुरू करती है। वो इडली बना लेती है, पर उसके ठेले के पास कोई नहीं आता। उसका व्यापार बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। बहुत देर हो जाती है। जब कोई नहीं आता तो सुरेखा मन ही मन सोचती है।
अरे ये क्या, आज कोई इडली खरीदने क्यों नहीं आया? अगर ऐसा ही चलता रहा तो मेरा और मेरी बेटी का क्या होगा? भगवान तू ही कुछ रास्ता बता।
सुरेखा अपनी बनाई हुई सारी इडली एक छोटी सी टोकरी में डालकर घर की ओर निकल जाती है। सुरेखा को जल्दी घर आते देख बिंदु सुरेखा से कहती है,
क्या बात है माँ, जल्दी घर क्यों आ गई? तुम तो कह रही थी कि तुम्हें बाज़ार जाना है, और वैसे भी क्या हुआ तुम्हें, तुम इतने उदास क्यों हो? क्या बताऊँ बेटी, दो दिन से हमारा व्यापार बिल्कुल भी ठीक नहीं चल रहा। आज तो हद ही हो गई, एक भी ग्राहक मेरे ठेले के पास नहीं आया। माँ तुम परेशान मत हो, भगवान कोई ना कोई राह ज़रूर दिखाएँगे।
दोनों माँ बेटी को बातें करते करते शाम हो जाती है। दोनों इडली खाकर सो जाते हैं। बारिश बहुत ज़ोर से पड़ रही थी, तभी उनके दरवाजे पर आहट होती है।
अरे बेटी बिंदु, जरा देखो तो सही कौन आया है इतनी बारिश में।
बिंदु जाकर दरवाज़ा खोलती है। दरवाजे पर एक बूढ़ी औरत अपने सर पर कुछ झाड़ू लेकर खड़ी हुई थी।
जी कहिए, कौन है आप? बेटी, मैं पास के गाँव में रहती हूँ। मैं झाड़ू का व्यापार करती हूँ। यहाँ झाड़ू बेचने आई थी। झाड़ू बेचते बेचते वक्त का पता ही नहीं चला। घर जा रही थी कि बारिश शुरू हो गई। क्या मैं तुम्हारे घर पर थोड़ी देर आराम कर सकती हूँ? झाड़ू भी भीग रही हैं। देखिए, आज रात आप यहीं सो जाइए, सुबह होते ही चले जाना।
अपनी सारी झाड़ू एक कोने में रख देती है और कहती है,
बेटी, मुझे बहुत भूख लग रही है। क्या तुम मुझे कुछ खाने के लिए दे सकती हो?
बिंदु उस बूढ़ी औरत को खाने के लिए इडली देती है।
अरे वाह, ये तो बहुत ही स्वादिष्ट और और मक्खन जैसी इडली है। किसने बनाई है ये इडली? जी माँ ने। माँ का ठेला है, पर कुछ दिनों से हमारा व्यापार ठीक नहीं चल रहा। हमारे ठेले पर कोई ग्राहक आता ही नहीं है। जो भी होता है अच्छे के लिए ही होता है। भगवान पर भरोसा रखो, सब ठीक हो जाएगा।
तीनों सो जाते हैं। अगले दिन सुबह जब सुरेखा नींद से जागती है तो बूढ़ी औरत उसके घर में दिखाई नहीं देती, पर घर के एक कोने में उसे एक सुनहरे रंग की झाड़ू दिखाई देती है जो बहुत चमक रही थी। उसे देख सुरेखा की आंखें चौंक जाती हैं।
बिंदु, ये देखो, रात को हमारे घर देवी माँ बूढ़ी औरत के रूप में आई थी। ये देखो, देवी माँ हमारे घर में सुनहरी झाड़ू छोड़कर गई हैं। माँ, लगता है ये सोने की झाड़ू है, ये तो बहुत ही चमक रही है।
बस बिंदु के ये कहते ही सुनहरी झाड़ू हवा में उड़ने लगती है। सुरेखा और बिंदु के लिए अच्छे कपड़े, गहने और खाने के लिए बहुत सारे व्यंजन आ जाते हैं। ये सब देख सुरेखा बिंदु से कहती है,
देखो बिंदु, हमें कभी भी इस जादुई झाड़ू को लेकर लालच नहीं करनी चाहिए। हम इस जादुई झाड़ू की मदद से गरीब लोगों की मदद करेंगे। हम हमारे इडली के व्यापार को नहीं छोड़ेंगे। हम हमारी मेहनत से ही पैसे कमाएंगे, ना कि इस जादुई झाड़ू से। हमें हमेशा भगवान का शुक्रिया अदा करना चाहिए।
हमेशा की तरह सुरेखा इडली का व्यापार करती रही। एक दिन गांव में बाढ़ आ जाती है। सारा गांव डूब जाता है। गांव के बूढ़े और बच्चे भूख से परेशान थे। ये देख सुरेखा बिंदु से कहती है,
बेटी, मैं तुम्हें इडली डालकर दूंगी, तुम उसे ले जाकर घर घर में पहुंचा देना। जी माँ, ठीक है। ये जादुई झाड़ू मेरी मदद करेगी। ऐ जादुई झाड़ू, मदद करो, पूरा गांव डूब गया है, सब भूखे हैं। मैं तुम्हारी मदद से हर घर में इडली पहुंचाना चाहती हूँ।
ये सुनकर सुनहरी झाड़ू हवा में उड़ने लगती है। बिंदु उस पर बैठकर एक बड़ी सी बाल्टी में इडली के पैकेट डालकर हवा में उड़ते हुए घर घर में इडली के पैकेट पहुंचाती है। उसी गांव में रमा नाम की एक लालची औरत रहती थी। वो बिंदु को हवा में उड़ते हुए देख मन ही मन सोचती है,
अरे लगता है ये कोई जादुई झाड़ू है। इन माँ बेटी को इसका इस्तेमाल करना नहीं आ रहा। आज रात मैं इस झाड़ू को चुरा लूँगी।
उस दिन रात रमा बिंदु और सुरेखा को सोते हुए देख उस झाड़ू को चुराने के लिए झाड़ू पर हाथ रखती है। जैसे ही वो झाड़ू को छूती है, तुरंत झाड़ू उसे दबाकर पीटना शुरू कर देती है।
हे भगवान, कोई है? हे भगवान, कोई है? मुझे बचाओ, ये झाड़ू मुझे पीट रही है, कोई बचाओ!
रमा की आवाज़ सुनकर बिंदु और सुरेखा नींद से जागते हैं। झाड़ू पीटना रोक देती है।
मुझे माफ कर दो, मैं लालच में आकर इस जादुई झाड़ू को चुराने आई थी। इस जादुई झाड़ू को हमें अच्छे के लिए इस्तेमाल करना चाहिए, ना कि लालच में आकर बुरे के लिए। तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया, यही काफी है।
ये कहानी हमें सिखाती है कि हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए। आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। और यदि आप ऐसी ही और भी कहानियां सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।